दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और लाजवाब होने वाले, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने वाले हो और उसके लिए आपको कोई भी चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो दोस्तों ये वीडियो क्या रहेगा, इसमें आप लोगों को क्या-क्या करना पड़ेगा, कहीं से ऑफर आ रही है क्या, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। और उसी के साथ साथ एक चीज बता दूं, साइड में आप लोगों को मेरा Telegram as well as WhatsApp दोनों चैनल आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। दोनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी काम की चीजें वहां पे बहुत सारी चीजें मैं शेयर करता रहता हूं और उसके अकॉर्डिंग आप लोगों का बेनिफिट होता रहता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का तरीका और उसके लिए आपको कोई चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं। तो कैसे, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को देखना है स्टार्ट से लेकर आखिर तक विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं vinod pawar और आप देख रहे हैं vinod The Digital Influencer.
दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, आप आ चुके हैं मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे और आज हम डिस्कस करने वाले अपने क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का तरीका और वो भी विदाउट एनी चार्जेस। तो दोस्तों बेस्ट ऐसा तरीका होने वाला है और यहाँ पे मैं इस वीडियो में आप लोगों को कहता हूँ। तो दोस्तों चलिए ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, मैं सीधा टॉपिक पे आ जाता हूँ। तो दोस्तों आज हम जिस एप्लीकेशन की मदद करने वाले, मदद लेने वाले उसका नाम है नो ब्रोकर्स। तो दोस्तों दो दिन पहले मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बना के दिया था और उसमें मैंने हमने प्रॉपर्टी डॉट कॉम यानी जो हाउसिंग डॉट कॉम है उसको हमने यूज किया था और उसकी मदद से हमने विदाउट रेंट पेमेंट के अपने क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर रहे थे। ओके, तो आज के वीडियो में हम नो ब्रोकर को यूज करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे इसमें रेंट पेमेंट का ऑप्शन हम इसमें भी यूज नहीं करने वाले। तो हम यहाँ पे जो ऑप्शन को यूज करेंगे वो एक अलग सा रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप लोगों को नीचे आ जाना है। जैसे आप लोग नीचे आते हो आपको स्क्रॉल डाउन करते करते बहुत सारा नीचे आना है और जैसे आप नीचे आते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पे रेंट पेमेंट, ओके, तो इसको हमें यूज नहीं करना है। यूटिलिटी बिल इसको भी नहीं यूज करना है। मेंटेनेंस बिल पेमेंट इसको भी नहीं। यहाँ पे आप देख रहे हो फीस वाला, ओके, तो फीस वाले के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप फीस वाले के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप लोगों को बताया जा रहा है कि earn cashback reward and partner coupons, okay, on your rent and fees payment. Okay, तो यहाँ पे आपको जो रिवार्ड या जो कैशबैक आप लोगों को रेंट पेमेंट के ऊपर मिलता था, अभी वो आप लोगों को किसके ऊपर मिलेगा, फीस के ऊपर, जो आप एजुकेशन फी या ट्यूशन फी पे करने वाला हो। और यदि आपके पास वन कार्ड का क्रेडिट कार्ड होगा तो आप लोगों को यहाँ पे बहुत ज्यादा फायदा होगा, यानी आप लोगों को कन्वीनियंस फी नहीं लगेगी और आप लोगों को दो सौ पचास रुपए का फ्लैट कैशबैक मिलने वाला है यदि आपके पास वन कार्ड का क्रेडिट कार्ड होगा तो। तो आप लोगों के पास वन कार्ड होगा तो ये आप लोगों के, आपके लिए बेस्ट ऐसा डील होने वाली है। ओके, तो आप लोग वो वन कार्ड को यूज कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे आप देख सकते हो विदाउट एनी चार्जेस, यानी आप लोग बोलोगे कि भाई कैसे, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है, get up to hundred percent processing fees as a cashback, जो हमने लास्ट जो हाउसिंग डॉट कॉम पे दिखाया था वही आप लोगों को यहाँ पे भी सेम ऑफर यहाँ पे देखने को मिल रही है। और लास्ट वाले वीडियो में आप लोगों का कमेंट आया था कि भाई कैशबैक कहाँ पे आएगा, तो इसका वॉलेट दिया गया है, तो उस वॉलेट के अंदर आप लोगों को कैशबैक आ जाएगा और यदि वॉलेट में नहीं आता तो क्रेडिट कार्ड में डेफिनेटली आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को एक कैशबैक देख सकते हो, It's raining cashback every hundred users get hundred rupees और वन थाउजेंड रुपीज़ कैशबैक। और यहाँ पे आप यदि सौवा कस्टमर रहा तो उसमें आप लोगों को हज़ार रुपये का भी और यहाँ पे कैशबैक आ जाएगा। और आप लोगों को बहुत सारे यहाँ पे बेस्ट ऐसे ऑफर्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों ये ऑफर्स को आप लोगों को ग्रैब करना है, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ये नो ब्रोकर्स का ये ऑप्शन लेके आया। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो नीचे नीचे आपको आना है, यहाँ पे हाउस रेंट दिखाई दे रहा है, इसको क्लिक करके हमें यहाँ पे ट्यूशन फी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको ट्यूशन फी डाले, स्टूडेंट नाम डाल दो, मोबाइल नंबर डाल दो, उसके बाद ईमेल आईडी और यहाँ पे करके गेट स्टार्ट कर दो। तो दोस्तों इसके आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि आप लोगों को पता है यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम यानी क्रेडिट कार्ड से हम रेंट पेमेंट कर रहे हो तो वो आप लोगों को सभी को पता है कि कैसे करना है। और यहाँ पे क्लियर लिखा है pay rent and education fees with credit card, तो यहाँ पे क्रेडिट कार्ड से तो पेमेंट होने वाली है। तो I don't think so that कि आप लोगों को ये ट्रांजेक्शन मैं करके दिखाऊँ, क्योंकि ट्रांजेक्शन करके दिखाऊंगा तो उसका वीडियो का लेंथ बढ़ जाता है। और आपको सभी को रेंट पेमेंट या एजुकेशन फीस पेमेंट सभी को आता है। ट्यूशन का नाम डालो, आपका नाम डालो और पैसे पे कर दो, बस उतना ही है। यूपीआई डाल दो ट्यूशन का, जो भी आपका पर्सनल या आपका ऑर्डर या यूपीआई आईडी होगा उस पर आप लोग ये पैसे ले सकते हो। ओके, तो अभी यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आप लोगों को पैसे कैसे कमाना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप एज्यूम करो कि आपका प्रोसेसिंग फी नहीं लग रही, ओके, प्रोसेसिंग फी नहीं लग रही और आपके पास जो कैशबैक वाले क्रेडिट कार्ड है उसके ऊपर आपको कैशबैक मिलता है। फॉर एग्जाम्पल मैं अमेजोन वाला कार्ड के बारे में बात करूंगा तो वहां पे आप लोगों को फ्लैट वन परसेंटेज का कैशबैक मिलना ही मिलना है। यदि आपके पास अमेजोन वाला नहीं होगा, उसी के साथ आपके पास पेटीएम वाला क्रेडिट कार्ड होगा जो एचडीएफसी बैंक का है, उसके ऊपर भी आपको वन टू परसेंट का चार्जेस कैशबैक मिल ही जाता है। एस क्रेडिट कार्ड है उसके ऊपर भी मिलेगा, यानी बहुत सारे ऐसे क्रेडिट कार्ड है उसके ऊपर मिलेगा। और वन कार्ड रहेगा तो भाई बल्ले बल्ले, यदि आप वन कार्ड से बिल पे कर रहे हो, एज्यूम करो तीन सौ रुपये का आपने तीस हज़ार का आपने बिल पे किया, छह सौ रुपये आपको यानी तीन सौ रुपये आपको वन कार्ड में कैशबैक मिलेगा, टू फिफ्टी रुपीज़ आपको ये ऑफ मिल जाएगा। जैसे आप पे करते हो, पे करते समय ही आपको ये डिस्काउंट अप्लाई हो जाएगा और आपका जो ये जो कन्वीनियंस फी यहाँ से लग रहा है वो आपको कैशबैक आ जाएगा। यानी आप लोगों को साढ़े पाँच सौ रुपये का बेनिफिट यहाँ पे होने वाला है यदि आप लोग वन कार्ड के जरिए यूज कर रहे हो। तो आप सोच रहे होगे कि भाई हमारे पास वन कार्ड तो नहीं है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आपके भाई यहाँ पे है। आप लोगों को वन कार्ड का एप्लीकेशन यानी आप लोगों के लिए वन कार्ड का एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाके आप वन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। और यदि आपको वन कार्ड मिलता है तो मेरी ओर से आप लोगों को फिफ्टी नाइन रुपीज का कैशबैक मिलेगा। कितना? फिफ्टी नाइन, यानी आप लोगों का यहाँ पे बल्ले बल्ले क्या हो रहा है, छह सौ रुपए का आप लोगों का यहाँ पे फायदा होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have nice day.